हमारे धर्म ग्रंथों में अनिक ऐसी बाते बताई गए हैं, जो हमें लाइफ मैनेजमेंट के सुत्र सिखाती है, गरुल पुरान भी एक ऐसा ही ग्रंथ हैं, जो हमें जीवन से जुड़ी अनिक गुप्त बातों से अवगत करवाता है, ये बाते हमारे लिए जाना बहुत ही जरूरी है, गीताप्रेस गोरक पुरद्वारा प्रकाशित संक्षिप्त गरुल पुरान अंक में मनुष्यों की आयू कम करने वाले पांच कामों के बारे में बताया गया है, ये पांच काम इस प्रकार हैं, एक, रात में दही खाना, रात में दही खाने से भी मनुष्यों क आयू कम होती है। वैसे तो दही खाना शरीर के लिए फायदे मंद होता है। लेकिन रात के समय दही का सेवन करने से कई प्रकार के रोग होने की संभावना बढ़ जाती है। जैसे पेट के रोग आदे। प्रकार के रोग हो सकते हैं। इसलिए रात के समय दही का सेवन नहीं करना चाहिए। 2. शुष्क मांस का सेवन। शुष्क यानी सूखे हुए मांस का सेवन करने से भी मनुष्यों की आयू कम होती है। सूखे मांस से यहाँ तात पर है बासी या कुछ दिन पुराना मांस। जब मांस कुछ दिन पुराना हो जाता है तो वह सूख जाता है और उस पर कई प्रकार के खतरनाक बैक्टिरिया वारसों का संक्रमन हो जाता है। जब कोई व्यक्ति ये मांस खाता है तो मांस के साथ बैक्टिरिया तथा वारस भी उसके पेट में चले जाते हैं और कई प् पूरे दिन की अपेक्षा सुबह ब्रह्म मुहूर्थ में शुद्ध वायू अधिक होती है। शरीर के मृत होते ही उस पर अनिक प्रकार के बैक्टिरिया वारसों का संक्रमन हो जाता है। इन रोगों से मनुष्य की आयू कम हो सकती है। 5. सुबह ब्रह अत्यधिक मैथुन करना तो इससे उसका शरीर कमजोर होता है। अत्यधिक मैथुन के कारण शरीर लगातार कमजोर होता जाता है और एक समय ऐसा भी आता है जब शरीर में रोगों से लड़नाई की ताकती समाप्त हो जाती है। उस स्थिती में अनिक घातक रोग शरीर को अंदर तक खोखला कर देत हैं। इसलिए सुबह के समय वह अत्यधिक मैथुन नहीं करना चाहिए इससे मनुष्यों की आयू कम होती है। वीडियोज देखने के लिए जल्द ही सब्सक्राइब करें।